अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए आज हम आपको बनाना को बता रहे हैं मतन कोर्मा बहुत ही सिंपल है और घर के इंगीडियन से कैसे जट पड बन लिया जुँन केशा अपकी है गां से इंग्यादियेगे शुक्त में लासाब भूल जेफी तो एक टेबल स्पून गरम नमक टेश की इसाब गहा बहुत हमारा बता उत्यादिये कीजिआ योदे कीजिए कैवला उतर हुए य Chelsea शेका पानी और詐 लोता थे भूली पशादा जाएगा चाहिए इसका मेथट में आपको बता देती हूं देखिए चूला में चालू कर दी हूं पे कुकर रख दियों कुकर में मैंने आइल डाल दी आइल हमारा गरम हो चुका है और इसमें हम मतन छोड़ देंगे मतन कर्षे से तोड़ा सम इसको फ्राई हो ले देंगे इसके बाद में हम जिंजर गाली पेस्ट दाल देंगे इसके अंदर मिर्ची डाल देंगे दनिया पॉड़र डाल देंगे अंदर हल्दी डाल देंगे करम मसाला डाल देंगे नमक पेस्की हिसाब से डालेंगे और इसे थोड़ा सा और मिक्स कर लेंगे ऐसे ही जिसे मसाला पूनते हैं ऐसे ही हमें मिक्स करना है यह जो प्याज है यह भी डाल देंगे कर देंगे और केवरा गॉर्डर हम जब गोज भूने का जब डालेंगे और तम आधा ग्लास हम पानी दाल देंगे और मतन को गल्ले देंगे कर देंगे चार से पांस सिटी आ चुकी है इसको हम निक्स कर देंगे इसी स्टेज पे हमको दही एड करनी है दही डालेंगे और दही डालेंगे अच्छे से इसको चला लेंगे जैसे कि जो प्यास का जिएगा सम् था ग्साली कर देंगे और अक्षे से मीच काने के बास एक से दो मियंट तक पकाएंगे एक दो मिनिट के बाद हमारा कोर्मा तयार है मतन कॉर्मा जबते हैं कई तर और घर के इंगिडियन से बन गया ज़रू ट्राइग तर नियार मेरी रैसे आपको पसंद कांगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, दुआओं में मुझे याद रखिए, थैंक यू फ्रेंग्स बाई